तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ आईफोन के पांच ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं पांच आपको हिडन फीचर बताने वाला हूँ, जिसको आप यूज करेंगे अपने आईफोन में तो आपको डेफिनेटली बहुत मजा आ जाएगा। इसमें से कुछ तो आपको डेफिनेटली पता ही नहीं होंगे, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ आईफोन के 5 Hidden Features बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो सबसे पहला जो हिडन फीचर बताने वाला हूँ, इसके लिए मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन यहाँ पर लगा लूँगा, जिससे आप इजीली वहाँ पर समझ पाएंगे। तो सबसे पहला हिडन फीचर बताने वाला हूँ वो है हाइड फोटो का। आप अपने मोबाइल में, अपने आईफोन में फ़ोटो को हाइड कर सकते हैं और उस हाइड करने के बाद उसको कैसे हाइड करेंगे और कैसे यूज़ करेंगे तो बता दूँ। सबसे पहले आपको जाना होगा अपने मोबाइल में, मोबाइल के स्क्रीन पर जाना होगा, आपको कोई सी फ़ोटोज़ को ओपन कर लेना है। लाइक मैंने यहाँ पर एक फ़ोटो को ओपन कर लिया है, यहाँ पर मैं इस फोटो को ओपन कर लिया। अब मुझे इसको हाइड करना है, इसको हाइड करना है तो मैं यहाँ पर करूँगा शेयर पे क्लिक। शेयर पे क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा तो आपको यहाँ पर नीचे मिलेगा हाइड का ऑप्शन, आपको दिख रहा होगा, आपको हाइड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये आपसे पूछेगा the photo will be hidden but you can found in the hidden album, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब होगा क्या, जब भी आपको इस फोटो को देखना हो तो आपको करना क्या होगा, आपको जाना है एल्बम में। एल्बम में जाने के बाद आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो सबसे नीचे आपको मिलेगा हिडन का, और वहाँ पर आपको ये फोटो अपनी जो भी आपने हाइड करके रखा वहाँ पर मिल जाएगा। बट ये तो नॉर्मल सी चीज़ हो गई। बट अगर आप चाहते हैं जो हाइड वाला फोल्डर है यहाँ पर भी नहीं दिखे एल्बम के अंदर, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यह जाना है सेटिंग पे, अप, अपने आईफोन की सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है फ़ोटोज़ वाले ऑप्शन पे। यहाँ फ़ोटोज़ वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर जो हाइड एल्बम पे टिक दिख रहा है आपको उस पर क्लिक हटा देना है। और उसके बाद अगर आप वापस अपने फ़ोटोज़ में जाएंगे तो अब देखेंगे आपको हाइड वाला एल्बम नहीं मिल रहा, मतलब कि फ़ोटो और वीडियो आपकी पूरी तरह से हिडन हो चुकी है। तो सबसे पहला टिप या सबसे पहला फीचर जो था यही था। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो बताने वाला हूँ वो है मैसेज को लेके। अगर आप अपने आईफोन में अगर किसी को मैसेज करते हैं तो वहाँ पर आपको एक बहुत ही शानदार सा एक फीचर्स दिखता है, क्या बोल सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। लाइक मैं यहाँ पर मैसेज पे आया, यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैंने मैसेज पे खोला और एक मैसेज मैंने यहाँ पर टाइप करा। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने एक मैसेज टाइप करा और यहाँ पर मैं लिखता हूँ I am at. जैसे ही मैं I am at लिखूंगा तो वहाँ पर ऑटोमेटिक आपको करंट लोकेशन दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक आपकी लोकेशन वहाँ पर पेस्ट हो जाएगी। तो ये आपको मैसेज के अंदर ही मिलेगा। अगर आप मैसेज में कहीं जाएं लिखेंगे किसी को I am at तो ऑटोमेटिक वो समझ जाएगा कि आप एड्रेस बताना चाहते हैं, वो खुद ही आपको बता देगा भैया ये एड्रेस है। उसके बाद दोस्तों जो तीसरा टिप बताने वाला हूँ वो भी कीबोर्ड्स को लेकर। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अगर मान लो आपने बहुत कुछ यहाँ पर लिख दिया, अगर आपसे कुछ गलत हो गया है, आप चाहते हैं कि उसको अंडू करना है, तो आप सिंपली अपनी जो थ्री फिंगर से इसको यहाँ पर डबल बार टैप करेंगे तो आप देखेंगे पूरा यहाँ पर हट गया है। वापस अगर आपको लाना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा वापस लाने का भी। तो ये होता है अंडू करने का ऑप्शन, आपको यहाँ पर लिख लिया। जैसे मान लो आपको कुछ करना है, आपको यहाँ अंडू करना है, आपको यहाँ डबल बार टैप करना है तो वो अंडू हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा दो तो तीन तीन बार यहाँ पर लिखा, अगर आपको उसको अंडू करना है तो मैं यहाँ पर दो बार टैप करूँगा तो वो अंडू हो जाएगा।
तो ये ऐसे वर्क करता है। तो ये वाला फीचर भी बहुत काम का है, बहुत कम लोगों को पता होगा, लोगों को शेक वाला फीचर पता है, बट शेक से अच्छा ये वाला फीचर भी अच्छा है। आप देख रहे हैं शेक पे आप रीडू भी कर सकते हैं और अंडू भी कर सकते हैं, तो दोनों फीचर का आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं फोर्थ बताने वाला हूँ जो कि है बहुत ही कमाल का। फोर्थ जो बताने वाला हूँ वो है स्क्रीनशॉट को लेके। अगर आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेते हैं, स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया, स्क्रीनशॉट लेने के बाद मैंने उसको ओपन कर लिया। ओपन लेने के बाद आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, प्लस के आइकन में जाके यहाँ पर मैग्नीफायर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज़ को यहाँ पर शो ऑफ करना चाहते हैं, लाइक मैं यहाँ पर जैसे एक तारीख को ही शो करना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पर मैग्नीफायर लगा लिया, उसके बाद यहाँ पर प्लस पे गया, यहाँ पर मैंने उसको करा, ऑप्टिमाइज पे करा और मैंने बाकी सबको ब्लर कर दिया, उस पर ही फोकस रहने दिया और यहाँ पर जाके आप एरो का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस एरो को कैसे भी मूव करके यहाँ पर उसको ड्रैग कर सकते हैं। यहाँ पर एरो पे क्लिक करके आप उसको कहीं भी ऐसा करके एरो को यहाँ से घुमा फिरा के जैसा मर्जी आप लगाना चाहें अपने हिसाब से उसको भी लगा सकते हैं। तो आप ये सब चीज़ें यहाँ पर कर सकते हैं इसके अंदर और उसको यहाँ पर सेव कर लेंगे। तो जैसा आपने सेव करा हो वैसा का वैसा वहाँ पर सेव हो जाएगा। तो फोर्थ टिप यही था जो कि मुझे बहुत ही शानदार लगा ये वाला टिप भी कि भैया बहुत काम का फीचर लगा मुझे तो ये वाला। दोस्तों जो फिफ्थ बताने वाला हूँ, अगर आप यहाँ पर कुछ टाइपिंग कर रहे हो और अगर आपको लग रहा है कि आपको वापस कहीं पीछे जाना है तो आप स्पेस बार पे यहाँ पर क्लिक करके उसको कर्सर की तरह यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही स्मूथली और बहुत ही अच्छा यूज़ होता है। मैंने एंड्रॉइड में भी ये वाला फीचर यूज़ करा था कर्सर वाला, बट उससे तो बहुत ही ज़्यादा बहुत अच्छा लगा मुझे ये वाला फीचर। आप जहाँ पर जाते हो वहीं पर वो रुक जाता है और बहुत ही ईजिली ये काम करता है। मुझे तो ये वाला फीचर बहुत बेस्ट लगा इसके अंदर कर्सर कंट्रोल का, वो भी सैमसंग इसमें आईफोन के कीबोर्ड में ये फीचर मुझे सबसे बेस्ट लगा दोस्तों, जो कि मैंने आपको पांच हिडन फीचर बताया अभी। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको लगता है मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों, और अगर आपको लगता है मेरी वीडियो अच्छी थी तो मुझे like करके ज़रूर बताएं और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसमें से आपको कौन सी टिप नहीं पता थी और कौन सी पता थी या फिर कौन सी आपको सबसे बेस्ट लगी। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले और मैं बहुत जल्द टेन के तक पहुंच जाऊं, उसके बाद और अच्छी अच्छी वीडियोस लाने की कोशिश करूं। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.